पुरी के shankaracharya निश्चलानंद महाराज को चुनौती देना, मजाक उड़ाना अहंकार का प्रतीक है। ये बातें BJP की वरिष्ठ नेता Uma Bharti कह रही हैं। हालांकि उससे पहले shankaracharya निश्चलानंद ने रामलला की Pran Pratishtha को लेकर कहा था कि अगर मंदिर का उद्घाटन मोदी करेंगे तो क्या मैं वहां पर खड़े होकर तालियां बजाऊंगा। अब उनकी इस बात का समर्थन Uma Bharti कर रही हैं। Namaskar Doston, ये खबर आप Ulta Chasma uc पर देखते हैं। दोस्तों, ram mandir के उद्घाटन को लेकर shankaracharya शुरू से ही विरोध कर रहे हैं, पर वो ram mandir का विरोध नहीं कर रहे हैं, बल्कि उस Pran Pratishtha का विरोध कर रहे हैं जो कि इस अधूरे मंदिर में हो रही है। हालांकि उनके समर्थन में अब BJP की नेता Uma Bharti भी आ गई हैं और उन्होंने अपने बयान से सभी अंधभक्तों के मुंह पर तमाचा मार दिया है। उन्होंने उन्हें जवाब दिया है जो लोग shankaracharya का मजाक उड़ा रहे हैं, उन्हें धर्म विरोधी, हिंदू विरोधी बता रहे हैं। दोस्तों, आखिर उन्होंने ऐसा क्या कुछ कहा है, आपको ये भी सुनना चाहिए। सुनिए।
पुरी के shankaracharya निश्चलानंद जी महाराज ने यदि कुछ कहा है तो वो इसलिए क्योंकि भगवत पाद आदि शंकर ने जो वैदिक धर्म की पुनर्स्थापना की थी वो शास्त्रार्थ के जरिए की थी। भारतीय लोकतंत्र में शास्त्रार्थ का बहुत सम्मान हुआ है, असहमति का, इसलिए उसको उसी दृष्टि से देखा जाना चाहिए। और निश्चलानंद जी महाराज का मजाक बनाना, उनको चुनौती देना, उनको नीचा दिखाना, ये बिल्कुल हमारे अहंकार का सूचक है। राम भक्त ने, राम ने सबसे पहली बात यही कही है।
दोस्तों, एक तरफ जहां shankaracharya को लेकर तमाम तरह की बातें की जा रही हैं, तो दूसरी तरफ उनके द्वारा बनाए जा रहे ram mandir के मुद्दे को नजरअंदाज करके उनका मजाक भी बनाया जा रहा है। तो कुछ साधु संत उन्हें shankaracharya को चुनौती भी दे रहे हैं। पहले आप उन लोगों के बयान भी देखिए जो उनका मजाक उड़ा रहे हैं। दोस्तों, इस तस्वीर को सोशल मीडिया पर वायरल करके शंकराचार्यों को ये कहा जा रहा है कि वो मंदिर जाने से मना कर रहे हैं, पर एक मजार पर जाकर चादर चढ़ा रहे हैं। हालांकि दोस्तों, इस वीडियो पर shankaracharya ने कहा था कि ये किसी मजार की फोटो नहीं है, बल्कि मैं किसी हिंदू सभा के कार्यक्रम में गया था। तो ये वाला ट्वीट भी आपको देखना चाहिए, इसमें भी उनका मजाक उड़ाया जा रहा है। इसमें लिखा जा रहा है कि स्वामी निश्चलानंद में भूत प्रेत की आत्मा घुस आई है। ऐसे और भी कई ट्वीट्स सोशल मीडिया पर वायरल किए जा रहे हैं। दोस्तों, इन लोगों को Uma Bharti का ये बयान एक आईने की तरह काम करेगा।
और मैं माननीय shankaracharya जी से, निश्चलानंद जी महाराज से निवेदन करूंगी कि आपने खुद कहा है कि आपको निमंत्रण मिला है तो आप आइए ना। हम लोग कितना संघर्ष किए हैं 500 साल से, और अब आपके आशीर्वाद से सब अच्छा हो रहा है। सारा गुस्सा थूक दीजिए और आप आइए। बाकी वैधानिकता में यदि कोई कमी है तो चुपचाप बता दीजिए आप, वो भी ठीक कर ली जाएगी, लेकिन कोई कमी है नहीं, लेकिन आप आइए जरूर।
दोस्तों, जाते जाते आपको बता दें कि कुछ दिनों पहले हमारे साथ shankaracharya अविमुक्तेश्वरानंद ने बातचीत की थी और उन्होंने रामलला की Pran Pratishtha के शुभ समय को लेकर क्या कुछ कहा था, आपको ये सुनना चाहिए।
समाचार माध्यमों से ये पता चला कि अभी प्रतिष्ठा होने वाली है, तो हमने पूछा कि मंदिर बन गया क्या? तो पता चला मंदिर अभी 40% केवल बना है। तब हमको लगा कि अरे 40% बने मंदिर में भगवान को कैसे बुलाया जा सकता है, ये अनुचित है। फिर हमने शास्त्र देखे, शास्त्र पुकार पुकार के कह रहे हैं कि जो मंदिर होता है वो भगवान का शरीर होता है, पूरा बन जाने के बाद ही Pran Pratishtha करनी चाहिए। तो फिर हमने ये बात कही पूछे जाने पर।
तो ये अनर्थ क्यों करना चाहते हैं मोदी जी?
अब हम ये तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन ये जरूर है कि शास्त्र विधि का पालन न करते हुए अगर कोई कार्य किया जाएगा तो वो अच्छा फल नहीं देगा।